Class 8th, exercise 13.1, question number 3. In question 2 above, if one part of red pigment required 75 ml of base, how much red pigment should we mix with 1800 ml of base? Means if one part of red pigment हम यूज़ करते हैं पेंट में तो उसमें 75 ml of base use होगा। तो how much red pigment should we mix with 1800 ml of base? तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में मैं बार बार एक ही बात कह रही हूँ कि इन क्वेश्चंस में Direct Proportions हो या Inverse Proportions हो, इसमें सबसे पहले आपको टेबल बनानी है। टेबल जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। टेबल बनाने में हमने ऊपर रेड पिगमेंट रखा, नीचे बेस रखा। रेड पिगमेंट कितना है, वन पार्ट लिया तो उसके साथ बेस हमने लिया 75 ml। अब उन्होंने क्वेश्चन पूछा है 1800 ml में कितने रेड पिगमेंट की हमें ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये हो गया x one, x two, y one, y two. ये आपको देख के अंदाज़ा लगाना है कि Direct Proportion है या Inverse Proportion है। जब एक रेड पिगमेंट पे 75 ml बेस यूज़ होगा तो डेफिनेट सी बात है 1800 पे रेड पिगमेंट इससे ज़्यादा ही होगा, कम तो नहीं होगा। इसका मतलब क्या है, दोनों ही चीज़ें इंक्रीज हो रही है। इंक्रीज हो रही हैं तो क्या है, Direct Proportion है। Direct Proportion में हम फॉर्मूला कौन सा यूज़ करते हैं, x one upon y one, x two upon y two. X one की वैल्यू वन, वाई वन की सेवेंटी फाइव, एक्स टू की हमें फाइंड करनी है एंड वाई टू की वैल्यू है 1800। इन सब की वैल्यू हम इन क्वेश्चंस में पुट कर दी। अब इसके बाद हमने किया क्रॉस मल्टीप्लाई, 1800 का 1 से एंड 75 का एक्स टू से मल्टीप्लाई करने के बाद 1 into eighteen hundred equal to X two into seventy five. Seventy five यहाँ से हम डिवाइड में लेके गए, इसका हमने डिवाइड किया तो एक्स टू की वैल्यू कितनी आई, 24। यानी 1800 ml के लिए बेस के लिए कितने रेड पिगमेंट की ज़रूरत है, 24 रेड पिगमेंट की।